Hello friends, welcome back to my channel in Dixit family vlogs. I hope आपको वो मेहंदी वाला व्लॉग पसंद आया होगा। तो आज का व्लॉग भी मेरी मम्मा ही कंटिन्यू करेंगी, तो चलिए देखते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, तो आज का व्लॉग एक पूजा पे होने वाला है जो कि आषाढ़ी की है। I hope आप लोगों के यहाँ भी ये आषाढ़ी की पूजा होती होगी, हमारे यहाँ होती है। तो देखिए, मैं ये पूजा के लिए पापड़ बना रही हूँ। इसमें, इस पूजा में पापड़ का भोग लगता है। पापड़ के साथ हमारे वहाँ दूध की जो मलाई होती है उसका भोग लगाते हैं आषाढ़ी जी को। ज़्यादातर लोगों के यहाँ आंगन में बनती है, घर के जो बीचों बीच आंगन होता है, और कुछ लोगों के यहाँ ये मेन गेट के दीवार पे बनाई जाती है। तो यहाँ पे देखिए मेरे पूजा के पापड़ बन के तैयार हो गए हैं। ये देखिए मेरे आषाढ़ी के पुतले जो कि मैंने आंगन में बीचों बीच में दीवार पे बना रखे हैं। ये गाय के गोबर से बनाया है। अब ये देखिए यहाँ मेरी पूजा की पूरी तैयारी हो चुकी है। तो आइए करते हैं पूजा। इस पूजा में दो पुतले बनाए जाते हैं जैसा कि आप देख रहे होंगे, और इनको जैसे सभी प्रकार की पूजा होती है वैसे नॉर्मल ही पूजा की जाती है। एक दिया जलाते हैं, गणेश जी की स्थापना करते हैं और पापड़ और मलाई का भोग लगाते हैं। आप भी बताइएगा प्लीज़ कमेंट में कि आपके यहाँ भी ये पूजा होती है? अगर हाँ तो घर के आंगन में या बाहर? देखिए कितनी अच्छी तरीके से मैंने ड्राइंग की है। I hope आपको ये पसंद आएगी। सभी के वहाँ पूजा करने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है, जो कि अपने अपने यहाँ का रिवाज होता है। ये देखिए अब यहाँ पे मेरी पूजा शुरू हो गई है। पूजा होने के बाद मैंने इनको भोग लगाया, भोग लगाया, फूल चढ़ाए, आरती की, और आरती करने के बाद मैंने उनसे आशीर्वाद लिया, उनके पैर छुए। भगवान की पूजा करने के बाद उनसे आशीर्वाद लेना तो बहुत ज़रूरी है। आज का दिन वैसे भी खास है क्योंकि आज गुरु पूर्णिमा भी है। इस गुरु पूर्णिमा के दिन लोग गुरु जी की पूजा भी करते हैं, कुछ लोग अपने घर में कथा रखाते हैं।
तो जैसा कि मेरी मम्मी ने बताया कि आज गुरु पूर्णिमा भी है, तो मेरा अगला व्लॉग गुरु पूर्णिमा पे होगा, तो प्लीज़ Subscribe My Channel.